कि कैले कि आ लो फ्रेंड्स हो फिल्कम टू मााई चैनल व्बिन एकवीटि फ्रेंड्स वीदियो को शुरू करने से पहलाiber आक honest कि You अगर हमारे चैनल's विन एकवीटि को सबस्क्राइब नहीं किया तो इससे सबस्क्राइब कर लिजिये और notification bell को भी on कर लिजे जाकि जैसे में जैसे हम नवी वीडियो अपलोड करें कि notification आपको मिल जाए फ्रेंड्स और ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को share करें अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो और फ्रेंड्स मेरा ये slogan है कि let's create wealth together चलिए साथ मिलकर पैसे कमाई और ज्यादा से ज्यादा share कीज़े इस वीडियो को इस वीडियो में काफी अच्छी information मिलने वाली है मैं काफी अच्छे इसे stock के बारे मैं आपको बताऊँगा कि stock market में जो stock मतलब साल बर में भी अगर इसने कुछ return नहीं दिये वहीं का वहीं है अगर एक साल पहले के price को देखे और आज के price को देखे लेकिन ट्रेडिंग करके आप पैसे कमा सकते हैं बहुत ही useful ये वीडियो होने वाली है तो end तक देखिए थोड़ा सा time निकल लिए तो आज हम बात करेंगे ग्रेनियुल्स इंडिया के बारे में ग्रेनियुल्स इंडिया जो की जानी मानी कमपनी है आप सब जानते हो गए फार्मा कमपनी है API बनाती है और इसके हम साल भर के return देख लेते हैं तो आप यह देख सकते हैं कि साल बर में यह पिछले साल इसी तारिक को मतलब की 22 January को यह 21 January को यह था तीन सो पचास रुपे गास पास था और अभी भी यह मतलब सिर्फ 8% या 9% मान लिजी 10% यह नीचे है लेकिन फिर भी इसके अंदर आप यकिन मान यह फ्रेंड्स मेरी जानकारी के कई ट्रेडर से कई लोगों नहीं इसमें पैसा कमाया है ट्रेडिंग करके कैसे यह मैं आपको बताता हूं यह से कि यह देखिए अगर आप देख सकते हैं कि यह काफी यह पूरे साल यह से ही रहा है कि यह 300 रुपे के आसपास सपोर्ट लेता है 360 के आसपास इसका रेजिस्टंड है अब साल बर का रेकॉड देख लिए अब से कम यह तीन बार ऐसा हुआ 300 से 360 और यहां पर तो यह 400 तक का हाई टच किया था और यहां पर भी 360 मतलब हर बार कम से कम 20% रिटर्ण इसने तीन बार दिये साल में तो साला नागर हो जाता है 60% और यहां पर तो यह 400 रुपे तक गया था तो 10% और जोड़ दीजिए तो हो जाता है टोटल 70% के रिटर्ण हाला कि शेर का प्राइज वहीं है जितना पर पिछले साल था लेकिन कभी कभी प्रेंड ऐसा होता है कि हम इन्वेस्ट में एक बार शेर में हमारा स्लोगन ही है कि लेट्स क्रियेट वेल्थ टुकेदर चलिए आएए इसके थोड़े फंडामेटल भी देख लेते हैं इसका जो रिजल्ट है वहीं मैं आपको पहले सो दिखा दाऊं पिछले पूरे साल इस कंपनी ने इसकी जो रेवन्यू है इसमें कोई बड़ला नहीं है देखी लिए यह साड़े आठ सो साड़े आठ सो करोड की रेवन्यू एक यह हो गया है अगर वह भी आप देख ले तो इसका जो नेट प्रॉफिट है हलाकि वह तो काफी घटा है मतलब कि पिछले क्वाटर में डेट सो करोड डेट सो करोड सवा सो करोड एक्सो बीस करोड और इस क्वाटर में मतलब कि पिछले सप्टेबर क्वाटर में यह असी करोड के आसपास हुआ तो आर्निंग गटी है, रेवेनिव वैसे की वैसे है, ये टेमपरी पेन हो सकता है, कुछ भी कोस्ट मटेलियल के हिसाब से कमपनी अच्छी है, कमपनी ने ग्रोथ नहीं की है, इसलिए शेर का भाव भी एक पिछले साल के मुकाबले इस साल भी उतना ही है, लेकिन ट्रेडिं नव माने और इसका आप कर दे, तो अभी 35%, 30-35% रिटर्ण एक साल में, इसका भी आदा कर दे तो 15-20% के रिटर्ण काफी बढ़िया है, एक साल के अंदर, और इस कमपनी के शेर में कोई दिक्कत नहीं है, चलिए इसके टेकनिकल चार्ट को भी देख लेते हैं, और एक में बढ़िया बात बताना भूल गया है, कि यह आप फंडामेटल भी सेर के देख लीजेगे, कि अगर मैं आपको बताओ कि इसका जो EPS है, वो पिछले साल कितना था, अगर यह साड़े छे, छे, पांच, पांच, और इस आखरी क्वाटर में, सप्टेबर क्वाटर मैं तीन का आया, तो अगर तीन को चार से गुना करें, मतलब के चार क्वाटर के, तो टोटल बारा का EPS तो कम से कम इस कंप्टिम का आएगा, और अभी इसका गाओ जो तीन सो रुपे इसका जो सपोर्ट यह ले रहा है, तो बिलकुल सही सपोर्ट ले रहा है, क्योंकि यह तीन सो रुपे को कोट करें, तो यह 25 के पीवी पर अवैलेबल होता है, तो इसलिए यहाँ पर लोग इसको बाई करते हैं, और यह चलिए टेकनिकल चार्ट भी देख लेते हैं, और यह इसका टेकनिकल चार्ट है, और यह भी वही चार्ट है, जो हमने देखा था, लेकिन से अंदर यह कुछ इंडिकेटर्स जो है मैंने लगाए है यह साले के सारे जो है मुविंग एवरेज से नाइन डे से लेकर 200 दिनों का मुविंग एवरेज और यह आप एक चीज़ आप नोटिस कर रहे हुए कि सारे सारे लेवस आसक पासी है अभी जहां पर यह ट्रेट कर रहा है और यह डेली बेसिस का चार्ट है और हम अभी इसको वीकली बेसिस के उपर भी देखेगे इसके और अगला सपोर्ट इसका कहा है यह भी हम देखेगे तो अगला सपोर्ट जो है यह फिर से 300 रुपे के आसपास ही दिखाए दे रहा है 306 रुपे के आसपास क्यूंकि यहां पर इसका 100 डे का weekly moving average है 100 week का moving average तो इसको फिर से आप बाई कर सकते है आप अब भी भी बाई कर सक सब्सक्राइब द니다 Kate लेकिन आप एक चीज़ के करें कि आप जो करें वह हो सकता है कि यहां से गूम जाओ या कि सिक नहीं पता है में ऊणाओ 310 फर रिवस रिवस या थny श्यारी बनीज प्नेऊit अफिर लेशीन धो तो अभी अभी जो रिसेंटली इसने जो लो बनाया था वो 280 का लो बनाया था तो यह ऐसा कोई पक्का नहीं है कि 300 पर ही यह गुम जाएगा तो आप टुकड़ों में बाई करेंगे दो टुकड़ों में करें तीन टुकड़ों में करेंगे अगर आप 10,000 की investment करना चाते हो तो क्लोजिंग प्राइस है कितना है और यहां पर जो है यह 2000 जनुरी का यह भाव है और सबसे पहले तो अब यहां पर देख लीजिए ठीके मैं ऐसे देख ला देता हूँ कि ये जैसे कि अब देख सकते हैं यहां पर ये 290 के आसपास का लोग बनाया था यहां पर ये 300 का लोग बनाया था और ये अभी अभी नॉब्र 11,000 के महिन हमें ये 280 का लोग बनाकर फिर से उपर भागा था और 360 का हाई टच किया था तो फ्रेंड्स ऐसे ट्रेडिंग करके आप मतलब की पूरे एक साल के अंदर पूरे एक साल के अंदर मतलब के जिस स्टोक ने कुछ रिटर्न ही नहीं दिया वो स्टोक का बाव वहीं का वहीं पड़ा है लेकिन फिर भी आप अच्छी अर्निंग कर सकते हैं ट्रेडिंग करके ट्रेडिंग करके मतलब एसा नहीं कि इंट्राडर ट्रेडिंग पर शैयर सकते हैं अच्छे से और वो भी जब भी वैइक करें तो भ्यास्टरयस्ट यहीं है कि आप टुकड़ो में आप करें और अगर सेल करें अगर उसमें भी आपको इसा लगता है यह तो आप टुकड़ो में सेल करें एक साथ ना लborg करें नहीं कि टूर अबरींट्स के व इंफोर्मेशन आपके लिए हम लाते रहेगे आगे बहुत अच्छी इस्पिल इंफोर्मेशन आने वाली है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिजिए हमारे चैनल को और सेर कीजिए जितना बने से और उसना सेर कीजिए और एक स्टैंडल की मैं किसी भी स्टोक के बाइग या सेल करने की सला नहीं दे रहा हूं आप जोबी सेर को बाइग या सेल करें या कोई भी ट्रेड ले उससे पहले अपना फाइनांसल एडवाइसर की सला ले और अपनी खुद की रिसर्च करें और किसी में दारी भी आप खुदी लेजिए थैंक यू पर वाचिं दिस वीडियो